खबर बढ़वानी से जिले में मौसम में अचानक हुए बदलाओ के बाद हुई बारिश से इट भटा संचालकों की कमर तोड़ दी शुक्रवार में रात में तेज हवाओं के साथ हुई बारिश ने तयार कच्ची इटों को वापस मिट्टी में बदल दिया बारिश के कारण बटों पर तयार लाकों इटों का नुकसान हुने के साथ संचालकों को भी लाकों का रुपए का नुकसान हुआ इट बटा संचालका मूल मोरी संतोष प्रजापती का कहना की बारिश के कारण दुगना नुकसान हुआ मजदूरों द्वारा बनाई कच्छी इट की मजदूरी तो देना है साथी खराब हुई इट की फिर बनवाने के लिए अलग से मजदूरी देना पड़ेगी ये खराब इजे अब कोई काम की नहीं बचिया ऐसे में उन तयार इटों से होने वाली आंदनी का नुकसान हुआ पीम आवास योजनवा निजी भावा निर्मान के लिए इटों के ले रखे ओर्डर के लिए अब मुश्किल होगी क्योंकि इनको समय पर माल कैसे दे पाएंगी वहीं इतने माल को तयार करने में समय के साथ मजदूरी भी देना पड़ेगा क्या नाव है अमुल मोरे अमुल यह भट्टे पर नुकसान हुआ है क्या हुआ है सर रात को तेज बारिस के कारण होने से तैयार जो माल था इट कच्चीड बनी भी थी वो लाखो इटों का नुकसान हो चुगा है किंता नुकसान हुआ होगा किंती इटे थी सर लाखो इटों का नुकसान होगा है कितना हुआ होगा नुक्सान आपको? ये सर तीन लाग इटो का नुक्सान हुआ है. क्या चाहते हो आप? चरम चाहते ही कि जो तैयार इट जो बनीवी थी, कच्छी, वो अब कुछ काम है तो आएगी नहीं, तो लाखो रुपे का नुक्सान हुआ है उससे हमको. रात के तेज की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, पेल आइकन दबाना न भूलें क्योंकि खबर हमारी पैसला चनतंत्र का.